आज मैं आपसे ऐसी बात करने वाली हूँ जिसके बारे में मैंने पहले भी आपसे बातें की हुई हैं, लेकिन फिर भी वो बात इतनी ज़रूरी है कि उसे बार-बार कहने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि ज़रूरी बात को बार-बार दोहराने से ही वो हमारे दिमाग में बैठ जाती है। मैं बात कर रही हूँ Numerology की। Numerology हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, Numerology हमें कितना बेनिफिट देता है और कैसे बेनिफिट देता है। आप में से बहुत सारे लोग Numerology के बारे में जानते हैं, उसके बारे में समझते हैं और उसका फ़ायदा भी उठा चुके हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो Numerology के बारे में कुछ जानते ही नहीं, लेकिन मैं ये उम्मीद करती हूँ कि यदि आप मेरे इस चैनल पर आए हैं, मेरा वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब कि आप Numerology के बारे में कुछ तो जानते होंगे। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो वीडियो देखकर या Numerology के बारे में सुनकर खुद से तो सारी चीज़ें रिलेट कर लेते हैं कि हाँ ये मेरा स्ट्रेंथ है या, या हाँ ये मेरा वीकनेस है, मेरे साथ ऐसा ही होता है, मेरा बच्चा ऐसा ही करता है, लेकिन उसके आगे क्या, ये क्वेश्चन रहता है जिसका कि आंसर वो खुद नहीं देना चाहते, जिसका आंसर वो समझना नहीं चाहते। वो ये नहीं समझना चाहते हैं कि ये सब चीज़ें हैं जिससे कि वो रिलेट कर रहे हैं, लेकिन उसका सोल्यूशन क्या है ये भी आप Numerology के थ्रू समझ सकते हैं। Numerology के थ्रू आप सारे सॉल्यूशंस जान सकते हैं, because numerology is not about any magic. Numerology जो है वो आपके ही अंदर की स्ट्रेंथ को आपको बताता है, आपके अंदर के वीकनेस को आपको बताता है और उसी के थ्रू आप अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, आप अपनी लाइफ जर्नी को नेविगेट कर सकते हैं। ये आपके अंदर की पावर है। Everything is within your power and your power is within you. तो इसीलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि Numerology कैसे बेनिफिट करता है और इससे अच्छा और क्या हो सकता है जब मैं अपना ही एग्जाम्पल देकर आपको बताऊं तो ये समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। और इससे बड़ी तो और कोई बात ही नहीं हो सकती कि यदि Numerology मैंने अपने आप पे इम्प्लीमेंट किया है, मैंने उसके बेनिफिट्स को फील किया है, महसूस किया है, देखा है, समझा है और तब मैं यदि आपको बता रही हूँ तो इससे बड़ा प्रूफ और मैं कुछ दे नहीं सकती हूँ। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि Numerology किस तरीके से हमारी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करता है। Numerology के अंदर हमें सब कुछ पता चलता है, जैसे कि अभी मैंने बताया कि आपकी स्ट्रेंथ, आपकी वीकनेस, आपका लाइन ऑफ वर्क क्या होगा, आपके लिए कौन सा ऑक्यूपेशन अच्छा होगा, आपके लिए बिजनेस अच्छा होगा कि आपके लिए जॉब अच्छा होगा, आपका हेल्थ कैसा होगा, सो that कि आप उसके लिए पहले से प्रिपेयर्ड हो, सारे, अ, जो भी प्रिकॉशंस ले सकते हैं वो, वो लें ताकि हमारा हेल्थ उतना ज़्यादा बुरा नहीं हो जो कि अनजाने में हो सकता है। ठीक वैसे ही कि हम सब ये जानते हैं कि रोड पे बहुत सारे स्पीड ब्रेकर्स होते हैं, लेकिन तब भी कुछ लोग स्पीड ब्रेकर को देख लेते हैं और गाड़ी अपनी संभल के चलाते हैं और फिर स्मूथली गाड़ी को आगे बढ़ा देते हैं, उन्हें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन जो लोग ये जानते भी हैं कि रोड पे स्पीड ब्रेकर है, लेकिन उस वक्त उसे नज़रअंदाज कर देते हैं और अपनी गाड़ी को फुल स्पीड में आगे बढ़ा देते हैं, नतीजा क्या होता है ये हम सब जानते हैं। कभी-कभी गाड़ी डिसबैलेंस हो जाती है, गाड़ी का सस्पेंशन टूट सकता है, एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो ठीक वैसे ही यदि हम किसी चीज़ के बारे में जानते हैं तो हम अपने आप को प्रिपेयर्ड कर लेते हैं, लेकिन यदि हम जानते हुए भी अनजान बन जाते हैं तो हमारे साथ फिर कुछ भी हो सकता है। ऊपर वाले ने हम सभी को ब्रेन दिया है, ऊपर वाले ने हम सभी को रिसोर्सेज दिए हैं, लेकिन यह हमारे ऊपर है कि हम उस रिसोर्स को कैसे अपने लिए यूज़ करें। हम अपने फ़ायदे के लिए, हम अपनी लाइफ में ज़्यादा हैप्पीनेस के लिए, ज़्यादा सक्सेस के लिए, पीस ऑफ माइंड के लिए उस रिसोर्स को कैसे यूज़ करें। तो Numerology वैसा ही एक रिसोर्स है जिससे कि आप अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। मैं अपना एग्जाम्पल देती हूँ। मेरा date of birth है twelfth of February. Twelfth of February से Numerology के थ्रू मुझे पता चलता है कि मेरा पर्सनालिटी नंबर थ्री है। जैसा कि मैंने पहले वीडियो में भी आप सभी को बताया है कि थ्री नंबर की पर्सनालिटी का मतलब क्या होता है। मुझे रूल करता है प्लैनेट जुपिटर। जुपिटर एक ऐसा प्लैनेट है जो कि नॉलेज का प्लैनेट है, इसे हम हिंदी में गुरु भी कहते हैं। इससे मुझे पता चलता है कि नॉलेज के फील्ड में मैं यदि कुछ भी काम करूंगी तो मुझे सक्सेस भी मिलेगा और मुझे हैप्पीनेस भी मिलेगी। तो यदि मैं इसी एरिया में काम करती हूँ तो ऑब्वियसली मैं ज़्यादा सक्सेसफुल होंगी। तो इसीलिए जब मैंने ये Numerology चुना जो कि नॉलेज से ही रिलेटेड है, numerology is all about knowledge, मैं नॉलेज इम्पार्ट करती हूँ यूट्यूब के थ्रू या फिर जिनका भी मैं Numerology करती हूँ, तो इस तरह से मुझे ये बहुत ही आ, सुकून मिल गया, बहुत ही मैं सेटिस्फाइड हो गई कि मैं जो काम कर रही हूँ वो मेरे लिए सही है। जैसे कि मैं ट्वेल्थ ऑफ फरवरी को बॉर्न हुई हूँ तो मेरा एलिमेंट है एयर। मुझे पता है एयर साइन के लोग ऑन एयर अच्छा कर सकते हैं, तो मैं इस बात से भी क्लियर हूँ कि यदि मैंने अपना यूट्यूब चैनल खोला है तो मैं शायद कहीं ना कहीं कुछ अच्छा ही कर रही हूँ। बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आते हैं, उससे मैं नहीं घबराऊंगी क्योंकि मेरे लिए ये रास्ता सही है। ये मेरे हेल्थ के बारे में मुझे Numerology के थ्रू पता चलता है, तो मैं अपने सारे प्रिकॉशंस ले सकती हूँ कि मुझे वो हेल्थ प्रॉब्लम्स ज़्यादा ना आए। अब मैं आपको बताती हूँ मेरे नाम के बारे में।
जैसा कि आप सब अभी तक जान चुके हैं कि मेरा नाम Priyanka Kuumar है। कुमार की नॉर्मल स्पेलिंग होती है के यू एम ए आर, लेकिन मेरे नाम में के डबल यू एम ए आर है, क्योंकि Numerology के थ्रू जो मेरा नाम का नंबर आ रहा था वो सही नहीं था। तो मैंने अपने नाम को चेंज किया और उसे सही ऑस्पिशियस नंबर पे लेकर आए जो कि मेरे लिए सही है। मुझे Numerology के थ्रू पता लगता है कि मेरे लिए थ्री, सिक्स, नाइन ये सारे फ्रेंडली नंबर्स हैं। मैं इन डेट्स को यदि कुछ भी करती हूँ तो मेरे लिए अच्छा हो सकता है। मैं अपने नाम को भी इसी नंबर पे लाने की मैंने कोशिश की, क्योंकि ये मेरा लकी नंबर है। मेरा phone number, मेरा फ्लैट नंबर, जब से मुझे पता चला कि ये मेरा लकी नंबर है, हमने वैसे ही काम करना शुरू किया। मुझे Numerology के थ्रू पता चला कि मेरा फोर या एट अनलकी नंबर है। इनफैक्ट फोर और एट मोस्टली सभी के लिए अनलकी होता है। तो जब हमने अपने घर खरीदे तो हमने हमेशा ये ध्यान रखा कि फोर या एट नंबर का घर नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि दूसरे नंबर के घर में आप रहेंगे तो प्रॉब्लम्स नहीं होगी, प्रॉब्लम्स होती हैं, ups and downs is the part of life. लेकिन ठीक वैसे ही जैसा कि मैंने कहा कि यदि आपको पता होता है कि स्पीड ब्रेकर है तो आप थोड़े प्रिपेयर्ड हो जाते हैं। वैसे ही यदि आपको पता है कि आपका नंबर सही है आपके घर के लिए तो वो आपको एक पॉजिटिव एनर्जी देता है, वो आपको एक पॉजिटिव वाइब्रेशन देता है, आपको ज़्यादा स्ट्रेंथ देता है। तो ताकि आप यदि कुछ प्रॉब्लम्स आते भी हैं तो आप उसे बहुत ही स्मूथली फेस कर सकते हैं, आप उसे बहुत ही स्मूथली टैकल कर सकते हैं। लेकिन जानबूझकर गड्ढे में गिरना ये तो सही नहीं है। ठीक वैसे ही मैंने अपनी गाड़ी का नंबर, अपने मोबाइल का नंबर, हर चीज़ के नंबर में ये ध्यान रखा कि फोर और एट उसका टोटल नहीं आना चाहिए। क्योंकि मैं नंबर तीन की हूँ तो मेरे लिए lucky colours हैं violet, purple, lavender, white, blue, yellow. तो मैं प्रेफर करती हूँ कि जब मैं कोई भी इम्पोर्टेंट काम करूँ तो मैं अपना लकी कलर ही पहनूँ। मेरे लिए लकी नंबर्स हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, फोर और एट अनलकी नंबर्स हैं और थ्री सिक्स नाइन ये जो सीरीज़ है मेरा लकी नंबर का है। तो मैं हमेशा ये कोशिश करती हूँ कि मैं जो भी इम्पोर्टेंट काम करूँ वो इस इन्हीं डेट्स में करूँ। यदि सपोज़ कि मुझे कभी यदि टाइम नहीं मिला और मुझे फोर्थ या एट्थ को कोई काम करना ही पड़ा, जैसे जो मैं वीडियो बना रही हूँ और यदि मुझे फोर्थ या एट्थ को बनाना ही पड़ता है तो जो काम मैं एक घंटे में कर पाती हूँ वो मुझे फोर्थ या एट्थ को आ, मुझे चार पाँच घंटे लग जाते हैं। वो इसलिए कि ऐसा नहीं कि मेरी एफिशिएंसी में कुछ फ़र्क पड़ जाता है, क्योंकि एट्थ को गवर्न करता है सैटर्न, और सैटर्न का यही सिग्निफिकेंस है कि कोई भी काम स्लोली होता है, आ, काम को सक्सेस मिलने में थोड़ा टाइम लगता है। तो वैसे ही चाहे कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए, कभी लाइटिंग की प्रॉब्लम हो जाए या कुछ भी ऐसे प्रॉब्लम्स आ ही जाते हैं कि वो काम होते होते मुझे चार से पाँच घंटे लग जाते हैं। मैं अवॉइड करती हूँ कहीं भी एट्थ को जाना, लेकिन यदि बहुत ही कुछ ऐसा हो गया कि एट्थ को जाना ही पड़ रहा है तो अक्सर मैंने ये देखा है कि या तो फ्लाइट बहुत डिले हो जाती है, यदि बाई कार जा रही हूँ तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक में फंस गए या गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो ऐसी चीज़ें होती रहती हैं। तो इसीलिए जब मुझे पता है कि मेरे लिए कौन सा डेट्स अच्छा है, मेरे लिए कौन सा कलर अच्छा है, तो क्यों ना मैं अपना वो lucky colours इस्तेमाल करूं, क्यों ना मैं अपने लकी डेट्स पे हर अच्छे काम करने की कोशिश करूं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपके हाथ में नहीं होती हैं, वो, वो डेट्स पे ही करना, या मंथ में बहुत सारे दिन हैं, सिर्फ सारे दिन आपके ही लकी डेट्स हों ये ज़रूरी नहीं है। तब आप बोलेंगे कि तो फिर क्या हम घर में बैठ जाएं, हम काम नहीं करें, बिल्कुल ऐसा नहीं है। लेकिन जो इम्पोर्टेंट काम है जहां आपको लगता है कि आप वो लिबर्टी आप ले सकते हैं जो अपने हिसाब से काम करने का, तो वो आप ज़रूर ये कोशिश करें कि अपने लकी डेट्स पे करें। तो ये सारी चीज़ें हैं जो Numerology के थ्रू हमें पता चलती हैं, तो हमारा लाइफ थोड़ा स्मूथ हो जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो नाम का नंबर होता है वो हमारे नंबर के साथ अलाइंड होना बहुत ज़रूरी है, पॉजिटिवली अलाइंड होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम हमेशा अपने नाम से ही जाने जाते हैं। और ये Numerology सिर्फ नंबर की ही बात करता है, क्योंकि जब हम पैदा होते हैं तब से लेकर के हमारी जब जर्नी ख़त्म हो जाती है इस संसार में, तब तक हम नंबर से जुड़े हैं। पैदा होने के पहले से ही एक वार्ड नंबर हो जाता है, उसके बाद फिर आपका date of birth आ जाता है, उसी के बेसिस पे एस्ट्रोलॉजर्स आपका नाम बताते हैं। बहुत लोग उस बेसिस पे नाम रखते हैं या कोई दूसरा नाम चूज़ करते हैं। लेकिन आप जैसे ही स्कूल में जाते हैं तो आपका roll number हो जाता है, आपका एडमिट कार्ड नंबर हो जाता है, आपका Aadhaar card, PAN card, mobile number, flat number, car number, passport number, बहुत सारे नंबर्स होते हैं। आप कहीं भी ट्रैवल करें, आप यदि कार से ट्रैवल करें तो कार का नंबर, बस का number, train number, flight number, hotel का रूम का नंबर, सब चीज़ों में हम वर्ल्ड वाइड नंबर से ही घिरे हैं। तो क्या नंबर की एनर्जी मैटर नहीं करती है? नंबर की एनर्जी बिल्कुल मैटर करती है। इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपके नाम का भी जो नंबर है वो आपके साथ पॉजिटिवली अलाइंड हो। आपके नाम का नंबर आप Numerology के थ्रू ही जान सकते हैं, क्योंकि हर एक लेटर का एक नंबर होता है और वैसे ही नाम का भी एक नंबर आ जाता है।
बहुत सारे लोग अपना बिजनेस करते हैं, अपनी कंपनी खोलते हैं या कुछ भी रेस्टोरेंट खोला, शॉप खोला, कुछ भी काम किया तो उसका एक नाम रखते हैं, उसका भी नाम आपके साथ पॉजिटिवली अलाइंड होना चाहिए। बहुत बार ऐसा होता है कि आप पार्टनर्स के साथ रखते हैं तो एक कॉमन जो पॉजिटिव नेम है या कॉमन जो पॉजिटिव नंबर है उस पर उस नाम को आना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर बताती हूँ कि वर्ल्ड की टॉप थ्री कंपनीज का नाम कैसे डिपेंड करता है उसके नंबर पे। एप्पल का नंबर आता है 25 पे। ये एक बहुत ही डीप स्टडी है Numerology के थ्रू आप ये जान सकते हैं numbers कैसे निकालते हैं। सब चीज़ आप ऐसा वीडियो देखकर जानना थोड़ा मुश्किल होता है। तो एप्पल का जो नंबर आता है वो 25 होता है और 25 का मीनिंग Numerology के अंदर होता है स्ट्रेंथ गेन्ड थ्रू एक्सपीरियंस। तो आप सभी जानते हैं कि एप्पल को पहले बहुत सक्सेस नहीं मिला, बहुत टाइम के बाद एप्पल को सक्सेस मिली, जो आज कल हम सभी के पास एक आईफोन होता है, लेकिन शुरू-शुरू में इतनी सक्सेसफुल ये कंपनी नहीं थी। दूसरा एग्जाम्पल है दूसरा एग्जाम्पल है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम का नंबर आता है 24 पे। इसके बारे में हम सभी जानते हैं कि ये जैसे ही आया यूथ के बीच में ये कितना पॉपुलर हो गया। ये एक ऐसी चीज़ है जो आज हम सभी यूज़ करते हैं और ये आगे भी फ्यूचर में रहने वाला है, क्योंकि 24 नंबर इसे हम द मोस्ट फॉर्चुनेट नंबर कह सकते हैं और ये फॉर्चुनेट नंबर सबके लिए फॉर्चुनेट होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ तीन नंबर वालों के लिए या छः नंबर वालों के लिए, ये सभी के लिए ये नंबर बहुत ही फॉर्चुनेट होता है Numerology के अंदर। तो इसीलिए हम ये देख सकते हैं कि इंस्टाग्राम कितना ज़्यादा ग्रो कर रहा है और कितना पॉपुलर है। थर्ड यदि मैं बात करूं जियो की, हमारे देश की कंपनी है। जियो के बारे में हम सब ये जानते हैं कि वो कितना ग्रो कर रही है, इवन लॉकडाउन में भी उसने कितना ग्रो किया है। जियो के जो ओनर अंबानीज, उन सभी का इसका जियो का नंबर आता है नाइन। उन सभी का कहीं ना कहीं वो नंबर नाइन से जुड़े हुए हैं, चाहे वो उनका ज़ोडिएक साइन हो या उनका डेस्टिनी नंबर हो या पर्सनालिटी नंबर हो, कहीं ना कहीं उनका नंबर नाइन आता है जो कि उन सब के लिए फेवरेबल नंबर है, नंबर नाइन। तो ये आपने देखा कि कितना इम्पोर्टेंट है आप जो भी काम कर रहे हैं उसका नंबर आपके साथ पॉजिटिवली अलाइंड होना। हम सभी ने गूगल का तो नाम सुना ही है और हम सभी रोज़ किसी भी चीज़ को गूगल करते ही हैं, किसी भी चीज़ के बारे में जानने के लिए गूगल करते हैं, वो हमारा आजकल का बेस्ट टीचर बना हुआ है। तो गूगल का नंबर आता है 28 पे। ये नंबर वन हुआ, two plus eight one, one होता है लीडरशिप नंबर, लेकिन ये बहुत ही बेस्ट फॉर्म ऑफ वन नहीं है Numerology के अंदर। इसमें सक्सेस मिलेगी लेकिन साथ ही साथ बहुत कंट्रोवर्सीज भी होंगे या बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी फेस करने पड़ेंगे और हम सब जानते हैं कि गूगल ने लगातार कितने प्रॉब्लम्स फेस किए हैं। तो Numerology के थ्रू आपने देखा कि कितनी सारी चीज़ें हैं जो हमें पता चलती हैं। Numerology से हमें पता चलता है कि हमारे लिए कौन सा स्टोन सही है। जैसा कि मैंने एमेथिस्ट पहना हुआ है, आप देख सकते हैं एमेथिस्ट नंबर थ्री के लिए या वो लोग जो सैटर्न से इन्फ्लुएंस्ड होते हैं उनके लिए बहुत अच्छा होता है, पॉजिटिविटी को लाता है, नेगेटिविटी से दूर रखता है, आपके लिए वेल्थ प्रॉस्पेरिटी लाता है। तो एमेथिस्ट पहनना बहुत अच्छा होता है, जो कि मैंने हमेशा से पहना हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि जो आप फॉलो करेंगे तो वो आपको पॉजिटिविटी देगी और ये सब आपके ही हाथ में है, आप ही के अंदर है, ये कोई मैजिक नहीं है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा। ठीक वैसे ही जैसे कि हम सभी जानते हैं सेव वाटर के बारे में कि पानी हमें खर्च नहीं करना चाहिए, पानी कितना वैल्यूएबल है हम सबके लिए। एक छोटा बच्चा बच्चा भी पानी के ऊपर सेव वाटर का पोस्टर लगाता है, स्कूल में प्रेजेंटेशन बनाता है, लेकिन हम सभी क्या पानी सेव करने में उतने ऑनेस्ट रहते हैं? नहीं ना। तो वैसे ही हम सभी जानते हैं कि Numerology कितना पावरफुल है और वो पावर वो खुद अपने अंदर है जो कि Numerology के थ्रू आपको पता चलता है, लेकिन हम तब भी उससे अनजान बने रहते हैं और हम प्रॉब्लम्स फेस करते रहते हैं। मेरा हमेशा से यही मानना है, मेरा यही मकसद है कि मैं आपको अपने नॉलेज के थ्रू ये आप तक ये कन्वे करूँ कि आपके अंदर जो पावर है उस पावर को आप समझिए, अपनी लाइफ को चेंज कीजिए, अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कीजिए और उसे सही डायरेक्शन में लेके जाइए। Numerology से आप ये समझ सकते हैं, ये जान सकते हैं कि how can you bring the best out of yourself. तो मैं ये चाहती हूँ कि आप Numerology का बेनिफिट्स लीजिए, आप सिर्फ इसे देखिए नहीं, रिलेट मत कीजिए, बल्कि आप अपने अंदर जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। आप सिग्नेचर एनालिसिस के थ्रू आप ये देखिए कि आपका सिग्नेचर सही है कि नहीं। जैसे मैंने अपना भी सिग्नेचर चेंज किया Numerology जानने के बाद, मैंने अप, अपने पिछले वीडियो में आपको बताया है कि सिग्नेचर कैसा होना चाहिए और उसके क्या-क्या ट्रेट्स होते हैं। तो यदि आप वो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर आकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो इस तरीके से Numerology के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, आप उसका फ़ायदा उठाइए। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बताने वाली हूँ, जिससे कि आप खुद का अपना बर्थ चार्ट आप बना सकते हैं विद इन टेन मिनट्स। मैं ये आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि उस बर्थ चार्ट को बनाने के बाद आपको खुद रियलाइज़ होगा कि आपके वो सारे जो भी उसमें ट्रेट्स आ रहे हैं वो आपके अंदर हैं या नहीं, और उसके बाद उसकी क्या रेमेडी है वो फिर आप जान सकते हैं Numerology के थ्रू। क्योंकि जो चीज़ हमारे पास नहीं है वो लाना बहुत ज़रूरी है, या फिर जो हमारा वीकनेस है, यदि हम जान जाते हैं कि हमारा क्या वीकनेस है तो उसके तरफ काम करना, स्ट्रेंथ को और ज़्यादा एम्पलीफाई करना, उसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करना, यही तो हमें सक्सेसफुल बनाता है। तो इन चीज़ों के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी और आप अपना पेपर और पेन लेके तैयार रहेंगे। नेक्स्ट वेंसडे को मैं आपसे मिलूंगी नए टॉपिक के साथ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करें, क्योंकि हम सभी की यही कोशिश होनी चाहिए कि सभी अपनी लाइफ में ज़्यादा हैप्पी रहें, ज़्यादा खुश रहें, चाहे वो मीडियम कोई भी हो। उस मीडियम को यूज़ करके हैप्पीनेस लाना, सक्सेस लाना, यही हमारी लगातार कोशिश होनी चाहिए। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए, सो दैट कि मैं जब भी कोई वीडियो डालती हूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.